Hello students, welcome to the YouTube channel Be Prepare for UGC NET. Don't forget to subscribe the channel and press the bell icon for latest videos update.
क्या आप भी एजुकेशन के फील्ड में टॉप मोस्ट लेवल पर पहुंचना चाहते हो या आप भी Phd डिग्री लेने की सोच रहे हो? तो ये वीडियो टोटली आपके लिए है। नमस्कार, मेरा नाम है shafalibajaj. आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं Phd के बारे में फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस पर, कॉमनली आस्क्ड क्वेश्चंस पर। Phd अगर आप करना चाहते हो तो ये क्वेश्चंस आपके मन में कई बार उठते होंगे, क्योंकि मेरे पास भी इस वीडियो के ऊपर काफ़ी बार डिमांड आ चुकी है Phd से रिलेटेड एक वीडियो बनाने के लिए। तो आज हम इस वीडियो के अंदर टोटली बात करेंगे Phd एक्चुअल में है क्या, आपको इसके लिए क्या-क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, कितने ड्यूरेशन की रहती है, कितना टाइम होता है इस डिग्री को करने के लिए, वर्किंग आपको क्या कुछ जो है इस डिग्री के दौरान काम करने होते हैं, डिग्री एक्चुअली में आपको मिलती कैसे है, क्या आपका क्वालिफाइंग क्राइटेरिया यहाँ पर रहता है, एडमिशन इसके अंदर अगर ले तो कैसे ले, फीस कितनी है, जो कॉमनली आस्क्ड क्वेश्चंस आपके सब रहेंगे, और कहाँ एडमिशंस लें, तो हम इसके ऊपर टोटली इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं। ओके, तो अब आपके सारे डाउट्स क्लियर होने वाले हैं। Let's start the today's video. उससे पहले एक अनाउंसमेंट मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। Unacademy की तरफ से जो आपके बैचेस का कैलेंडर है वो आ चुका है 22 दिसंबर से लेकर 29 दिसंबर तक, आप यहाँ पर सारे देख सकते हैं। तो आपने जिस भी एग्जाम से रिलेटेड यहाँ पर प्रिपरेशन करने की सोच रहे हैं, बहुत अच्छा डैशबोर्ड है, बहुत अच्छी आपकी स्टडीज़ होंगी, ये मेरी गारंटी है इसके अंदर, क्योंकि यहाँ पर जो इंडिया के टॉप एजुकेटर्स हैं वो आपको पढ़ा रहे हैं। तो जिस भी आप फील्ड के अंदर प्रिपरेशन कर रहे हो उसके अकॉर्डिंग जो है आप जल्दी से एनरोलमेंट ले लो। और Price Hike आपके लिए अलर्ट मैं आपको काफ़ी दिन से बता रही थी, Price Hike जो है वो आपके लिए आ रहा है, तो जल्दी से इसके लिए सब्सक्राइब कर लो। Price Hike की जो डेट है वो फाइनल हो चुकी है 25 दिसंबर को, तो 25 दिसंबर से आपका प्राइस बढ़ने वाला है ugc-NET के लिए। तो अगर आप Unacademy के थ्रू प्रिपरेशन करने की सोच रहे हो तो जल्दी से इस Price Hike को बीट करो और इससे पहले पहले आप अपना सब्सक्रिप्शन ले लो। और तो सब्सक्रिप्शन लेते टाइम ये कोड लगाना मत भूलेगा, S H A F A L I Shefali N T A। इससे क्या है आपको 10% डिस्काउंट मिल जाएगा अपनी फीस में। तो जल्दी से इसके लिए सब्सक्रिप्शन ले लो, एनरोल कर लो। Okay, let's start today's topic, PhD actually में है क्या। PhD full form is doctor of philosophy, highest education program है हमारा इंडिया के अंदर अगर हम बात करें, इसके बाद कोई एजुकेशन का सेक्टर नहीं बचता है। एक्चुअली ये क्या है, हम मास्टर कर लेते हैं एक तरह से, हम उसके डॉक्टर बन जाते हैं उस सब्जेक्ट के अंदर जिसके अंदर हम Phd कर रहे हैं। ये डॉक्टोरल रिसर्च डिग्री है, रिसर्च वर्क के लिए जो है एक्चुअली ये पूरा रिसर्च के ऊपर फोकस है। जिस फील्ड के अंदर आप पढ़ते आ रहे हो, अगर आप उसके अंदर रिसर्च करके उसके अंदर कोई अपनी कोई नई खोजबीन करके आप उसके अंदर अपना योगदान देना चाहते हो तभी आप Phd कीजिए।
ये एक्चुअली है एक मैटर ऑफ प्राउड है आपके लिए, सबके लिए इंडियन सोसाइटी के अंदर, क्योंकि जो Phd की डिग्री है वो हाईएस्ट लेवल की डिग्री है। ये प्राउड फील होता है एक पर्सन को अगर वो Phd कंप्लीट करता है अपनी। अकॉर्डिंग टू वन स्पेशलाइजेशन, आपको अपनी स्पेशलाइजेशन के अकॉर्डिंग इस प्रोग्राम को परस्यू करना होता है। डैट मीन्स अगर आपने मास्टर डिग्री हिंदी सब्जेक्ट में की है तो आप Phd भी हिंदी के अंदर करेंगे। अगर आपने मास्टर डिग्री commerce में की है तो आप Phd भी commerce में करेंगे। अगर आपने मास्टर डिग्री अपनी मैथ्स की कंप्लीट की है, एमएससी किया है, तो आप अपना Phd डिग्री भी मैथ्स की रखेंगे। तो ये आपकी स्पेशलाइजेशन के अकॉर्डिंग होती है कि आपने Phd में कौन सा सब्जेक्ट लेना है। क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड फॉर Phd, अगर आप Phd करना चाहते हो तो आपके पास क्या-क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। आपके पास मास्टर डिग्री होनी चाहिए जिसके अंदर मिनिमम 55% मार्क्स जो हैं वो आपके आए हों, तभी आप इस प्रोग्राम के लिए अप्लाई कर सकते हो। और दूसरी बात, कैंडिडेट्स के पास नेसेसरी लैंग्वेज स्किल्स होनी चाहिए। दैट मीन्स किसी भी स्टूडेंट्स को पढ़ाने के लिए हमारे इंडिया के अंदर अगर हम बात करें तो हमें दो लैंग्वेजेस प्रॉपरली आनी चाहिए। एक हो जाती है हमारी हिंदी, हमारी राष्ट्रभाषा, और एक हो जाती है हमारी इंग्लिश जो काफ़ी स्टूडेंट्स यूज़ करते हैं। तो ये चीज़ें, ये जो है आपके, आपको ज़रूर पता होनी चाहिए, इन लैंग्वेजेस की आपको नॉलेज ज़रूर होनी चाहिए। ओके, तो क्वालिफिकेशन के बाद हम बात कर रहे हैं ड्यूरेशन के बारे में, कितने टाइम के लिए होता है Phd का प्रोग्राम। ड्यूरेशन जो है वो Phd डिग्री की 2 इयर्स रहती है मिनिमम, कहीं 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 इसका 2 से 3 इयर्स आप मिनिमम कह सकते हो, according to the university depend करता है। 2 इयर्स मिनिमम रहती है और मैक्सिमम इसकी कोई लिमिट नहीं है, लेकिन कुछ यूनिवर्सिटीज़ के अंदर इसकी मैक्सिमम लिमिट 5 इयर्स की होती है। अब ये मिनिमम और मैक्सिमम कैसे होता है ये डिपेंड करता है कि आप अपनी थीसिस कितने टाइम में लिख पाते हो, क्योंकि इस कोर्स के अंदर आपको एक थीसिस लिखना होता है अपने टॉपिक के टॉपिक से रिलेटेड, और ये जो और आप थीसिस लिख रहे हो एक्चुअली आपकी नॉलेज जो है वो आप कंट्रीब्यूट कर रहे हो टुवर्ड्स that subject. World के लिए कोई अपनी न्यू नॉलेज जो है उस सब्जेक्ट से रिलेटेड आप क्रिएट कर रहे हो, थीसिस उसके बारे में लिख रहे हो। थीसिस जो है वो किसी फैकल्टी के अंडर गाइडेंस में लिखी जाती है, किसी फैकल्टी की गाइडेंस में लिखी जाती है। इसमें काफ़ी साल भी लग जाते हैं अगर आप कंसिस्टेंट और फोकस्ड नहीं रहते हो। इसके अंदर एक फ़र्क ये भी है, अगर आप खुद के पैसों से आ, अपनी डिग्री ले रहे हो, Phd की डिग्री कर रहे हो, तो आप इस थीसिस को जल्दी से जल्दी कंप्लीट करके इसकी ड्यूरेशन को लगभग 2 से 3 साल के अंदर जो भी मिनिमम टाइम होता है उसके अंदर कंप्लीट कर लेते हो। लेकिन अगर आपको कहीं से फेलोशिप मिल रही है, जिससे आप jrf की बात करते हो, अगर आपने jrf क्लियर कर लिया है तो मोस्टली स्टूडेंट्स कोशिश करते हैं कि 5 साल के अंदर वो अपनी Phd को कंप्लीट करें। ऐसा क्यों है मैं आपको आगे चल के बताती हूँ।
Okay, what to do during PhD. PhD के ड्यूरिंग आपको क्या काम करने होते हैं? सबसे पहले आपको लिटरेचर रिव्यू करना होता है, जो आपके फील्ड से रिलेटेड पहले से कोई स्कॉलर्स, स्कॉलर्स हैं जिन्होंने अपनी थीसिस लिखी है, तो उसके आप रिसर्च सर्वे करते हो, लिटरेचर रिव्यू करते हो कि उन्होंने क्या-क्या चीज़ें फाइंड आउट कर ली हैं। उसके बाद आप ओरिजिनली अपनी रिसर्च करते हो, उसके अकॉर्डिंग रिजल्ट्स जो हैं वो कलेक्ट करते हो, उसके ऊपर थीसिस बनाते हो ताकि अपने कंक्लूजन्स को प्रेजेंट कर पाओ। तो थीसिस एक तरह से आपकी रिसर्च वर्क का निचोड़ है, ठीक है। फिर आप थीसिस लिखते हो और उसे सबमिट करवाते हो, इट इज अ डेजर्टेशन, आप उसे सबमिट करवाते हो। फिर अपनी थीसिस को डिफेंस आपको करना होता है, डिफेंड करना होता है कि मेरी थीसिस कितनी सही है। आपका ओरल वाइवा वो से एग्जाम होता है, वाइवा एग्जाम होता है ओरली, उस, उसके अंदर आपको अपनी थीसिस को डिफेंड करना होता है। तो टोटली ये वर्किंग आपकी PhD के दौरान रहती है। डॉक्टरल डिग्री रिवॉर्ड कैसे मिलता है इंडिया के अंदर? अगर आप बात करें, ये बेस्ड होता है क्वालिटी ऑफ योर थीसिस के ऊपर, थीसिस की क्वालिटी कैसी है जो कि आपने बनाई है डिग्री के एंड में। जब आप इसे सबमिट करवा रहे हो इंटरनली अपने विद इन अ यूनिवर्सिटी को, जहाँ से भी आप इसे कर रहे हो, तो जब आप इसे इंटरनली सबमिट करवाते हो तो उसके अंदर कुछ करेक्शंस की ज़रूरत होती है। अगर कुछ करेक्शंस की ज़रूरत होती है तो उसे आपको रीसबमिट करवाने के लिए कहा जाता है। जब उन्हें लगता है, जब आपके इंटरनल्स को लगता है कि आपकी थीसिस बिल्कुल ओके है, तब वो आपको एक्सटर्नल एग्जामिनेशन के लिए फर्दर भेजते हैं, फाइनल करते हैं आपके थीसिस को। ओके, फिर क्या है, जब आपकी यूनिवर्सिटी जो है वो आपके थीसिस के लिए यस कर देती है, तो आपको कोई भी एक्सटर्नल एग्जामिनर जो है वो ओरली, एक या एक से ज़्यादा एक्सटर्नल एग्जामिनर जो है वो ओरली आपसे आपका जो है वो वाइवा लेते हैं, आपसे उस थीसिस के ऊपर डिफेंस, डिफेंड करने को कहते हैं, पूछते हैं कि ये थीसिस क्यों लिखी गई है, क्या है इसका मेन मकसद, या उससे रिलेटेड ही कुछ क्वेश्चन जो है वो आपसे पूछे जाते हैं एक्सटर्नल एग्जामिनर्स के द्वारा। ओके, उसके बाद एडमिशन कैसे लें PhD प्रोग्राम के अंदर। PhD प्रोग्राम में अगर आप एडमिशन लेना चाहते हो तो सबसे पहले आपको मास्टर डिग्री कंप्लीट करनी होगी, मिनिमम 55% क्वालिफाई करना होगा, ठीक है, मिनिमम 55% उसके अंदर आपको लेने होंगे। उसके बाद क्वालिफाई नेट jrf एग्जाम, आपको नेट jrf एग्जाम क्वालिफाई करना होगा। देखो, ये नेट jrf एग्जाम को लेकर थोड़ी सी अभी कंफ्यूजन ये रहती है कि कुछ एक यूनिवर्सिटीज ऐसी हैं जो पक्का मानती हैं कि jrf आपका क्लियर हो तभी जो है वो आप PhD ले सकते हो। कुछ यूनिवर्सिटीज ऐसी हैं जिसके लिए जो क्या करते हैं कि उनको jrf भी चाहिए, लेकिन उसके बाद वो अपना खुद का एंट्रेंस एग्जाम भी लेती हैं। ये सेकेंड टाइप की यूनिवर्सिटीज हो जाती हैं जो खुद का एंट्रेंस एग्जाम भी लेती हैं, अ, PhD से पहले।
ओके, उसके अलावा थर्ड टाइप ऑफ यूनिवर्सिटीज हो जाती हैं जो jrf को वैल्यू नहीं करती हैं, उनको jrf से कोई रिलेशन नहीं है, वो सीधा अपना एंट्रेंस जो है वो प्रोवाइड कर जो है वो लेती हैं, एंट्रेंस टेस्ट लेती हैं और उसके बाद फर्दर जो है वो इंटरव्यू होता है, उसके बाद एडमिशन हो जाता है। तो आपको यूनिवर्सिटी के टाइप के अकॉर्डिंग चलना होगा। अगर आपकी यूनिवर्सिटी ऐसी है जिसके अंदर आपको jrf क्लियर करके ही आपको डायरेक्टली वहां पर इंटरव्यू का मौका मिल जाता है, एंट्रेंस एग्जाम नहीं होता है, तो दी बेस्ट है। अगर आपकी यूनिवर्सिटी ऐसी है जिसके अंदर jrf क्लियर होना चाहिए, देन आप जो है वो इंटरव्यू कर सकते हैं। तब देखो देन आपका सॉरी एंट्रेंस एग्जाम होगा, तो आपको ये दो लेवल से गुजरना होगा इन, इन यूनिवर्सिटीज के अंदर। फिर आपको जो है फर्दर इंटरव्यू तो आपको हर लेवल पर हर एक यूनिवर्सिटी के अंदर देना ही है, उसे पास करना ही है Phd में एडमिशन के लिए। ओके, उसके बाद हम बात करें फीस की, तो फीस के अंदर कहना बहुत मुश्किल है क्योंकि फीस स्ट्रक्चर बिल्कुल यूनिवर्सिटी के ऊपर डिपेंड होता है, बहुत वेरिएशन है। लेकिन अगर एक हम लमसम अमाउंट की बात करें तो अप्रोक्सीमेटली 2 से 3 लाख रुपए आपके लग जाते हैं Phd को करने में। लेकिन अगर आप jrf जूनियर researchfellowship आपने ले रखी है, नेट का पेपर आपने क्लियर किया हुआ है, तो आपको बिल्कुल भी कोई कॉस्ट पे नहीं करनी पड़ती। तो आज ही Unacademy के बारे में भी सोचो या अपनी प्रिपरेशन के बारे में सोचो नेट jrf के लिए, ताकि आप भी Phd फ्री ऑफ कॉस्ट कर पाओ। लेकिन यहाँ पर एक और फायदा यह आ जाता है कि आपको सिर्फ फ्री ऑफ कॉस्ट Phd नहीं होती, आपको जो है अप्रोक्स, अप्रोक्सीमेटली मैं ये बात कर रही हूँ, पैंतीस हजार रुपए पर मंथ आपको jrf के दौरान मिलते हैं। मतलब आपने jrf की है, उसके बाद आप Phd में एनरोल कर रहे हो, एडमिशन ले रहे हो, अपना नाम जो है वो द-, दर्ज करवा रहे हो Phd में, ठीक है, सिलेक्ट हो जाते हो, तो पैंतीस हजार रुपये, thirty five thousand rupees per month approx आपको ये अमाउंट ugc की तरफ से मिलती है अपने रिसर्च वर्क को करने के लिए। लेकिन हम बात करें तो इसके अंदर कॉस्ट जो है वो लग-, लगभग दस से पंद्रह ला-, पंद्रह हजार ही आती है, लेकिन आपको मिल रहे हैं पैंतीस हजार रुपए। तो देखो एक तरह से आपकी बचत ही है। इसलिए जो स्टूडेंट जो jrf के थ्रू करते हैं वो यही कोशिश करते हैं कि पांच साल तक ये कोर्स चलता रहे, क्योंकि उनको जो है अपनी खुद की एक तरह से सैलरी टाइप आपको जो है वो मिल रही है, वहां पर आपको स्कॉलरशिप मिल रही होती है। लेकिन अगर आप खुद अपने खर्चे पे कर रहे हो तो ऑफकोर्स खर्चा बढ़ा रहे हो, अगर आप ज्यादा टाइम ले रहे हो तो वो कोशिश करते हैं कि वो दो से तीन साल जो मिनिमम, अ, पीरियड है उसके अंदर वो Phd को कंप्लीट कर लें। ओके, उसके बाद हम बात करें where, where you should take admission, आपको एडमिशन कहाँ लेना चाहिए, लास्ट क्वेश्चन। ओके, तो 47 सेंट्रल यूनिवर्सिटीज हैं इंडिया के अंदर। सेंट्रल यूनिवर्सिटीज की वैल्यू सबसे ज़्यादा है। वैसे आप चाहे तो स्टेट यूनिवर्सिटीज में ले सकते हैं, प्राइवेट ऑर्गेनाइज प्राइवेट यूनिवर्सिटीज के अंदर ले सकते हैं, लेकिन सेंट्रल यूनिवर्सिटीज के अंदर अगर आप Phd करते हैं तो उसकी वैल्यू सबसे ज़्यादा है।
अगर आप कोशिश करें तो इनके अंदर करें तो दी बेस्ट है। सेंट्रल यूनिवर्सिटी एक्चुअली में क्या है, जो सेंट्रल के द्वारा एडमिनिस्टर की गई है, इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा चलाई जाती है, डिपार्टमेंट ऑफ हायर एजुकेशन के थ्रू चलाई जाती है ये, ठीक है। उनके ऊपर पूरा जो है वो एडमिनिस्ट्रेशन होती है पूरी की पूरी इंडियन गवर्नमेंट के हाथ में। कुछ यूनिवर्सिटीज़ के नाम मैं यहाँ पर आपको बता रही हूँ, डीयू दिल्ली यूनिवर्सिटी यूनिवर्सिटी हो गई, जेएनयू हो गया, Jawaharlal national university, Jawaharlal national university, yes, BHU हो गया, Banaras Hindu university, AU Allahabad university, AMU आपकी अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी हो गई, जेएमआईयू आपकी जामिया इस्लामिया, जामिया मिलिया इस्लामिया यूनिवर्सिटी हो गई। तो आपकी जो है डिफरेंट टाइप ऑफ यूनिवर्सिटीज़ हैं, आप कहीं से भी इस कोर्स को कर सकते हैं। सेंट्रल यूनिवर्सिटी से करेंगे तो काफ़ी ज़्यादा इसकी वैल्यू होती है। ओके स्टूडेंट्स, तो ये थी मेरी वीडियो। होप सबको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक जरूर करना, फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करना ताकि उनके भी कुछ क्वेश्चन जो है वो सॉल्व सॉल्व आउट हो सकें। और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग और आपकी जो नॉलेजेबल वीडियोस जो है मैं आपके लिए लेकर आती रहूंगी। Okay students, bye bye, take care, have a nice day.